Hello everyone, I am Aarti. I welcome you all to my YouTube channel Aarti English classes. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ अगेन बहुत सारे इंपॉर्टेंट phrases एंड words जिन्हें आप अपने सेंटेंसेस में यूज़ करके फ्लुएंट हो सकते हो English speaking में। तो चलिए without wasting any time start करते हैं आज की वीडियो। Let's begin. देखिए, सबसे पहला जो हम वर्ड करने वाले हैं या फिर फ्रेज करने वाले हैं that is हर तरफ से। अब आप इनको पढ़ के देखिए जरा, आप सुबह से शाम तक इनको बहुत बार यूज़ करते हैं, इवन मैं भी इनको बहुत बार यूज़ करती हूँ। देखिए, हर तरह से हम बहुत बार यूज़ करते हैं, रातों रात, खामा खा, कुल मिलाकर, ज़रूरत से ज़्यादा, कभी ना कभी एंड रुक रुक कर। ठीक है, तो आज मैं इनके इंग्लिश तो आपको बताऊंगी ही, साथ ही साथ इनको सेंटेंस में कैसे फॉर्म करेंगे और किस तरह से आप फॉर्म करके इनको अपने कन्वर्सेशन में यूज़ करोगे वो मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए, सबसे पहले कर लेते हैं हर तरह से। देखिए, हर तरह से को हम इंग्लिश में कहते हैं बाय ऑल मीन्स, राइट। तो इसे हम कहते हैं बाय ऑल मीन्स। जैसे कि अगर मैं हिंदी का कोई सेंटेंस बोलूं कि आ, मैंने हर तरह से तुम्हारी सहायता की, मैं हर तरह से या फिर हर तरीके से, हर तरह से भी कह सकते हैं, हर तरीके से भी कह सकते हैं। एग्जाम्पल देखिए इनका हिंदी में, जैसे हम डेली लाइफ में बहुत सारे सेंटेंसेस फॉर्म कर सकते हैं, लाइक मैं हर तरह से तुम्हारी सहायता करूंगा या हर तरीके से तुम्हारी सहायता करूंगा या करूंगी, मैंने इस काम को करने की हर तरीके से कोशिश की है। ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस। तो ये सेंटेंस बना लेते हैं कि मैं हर तरीके से, हर तरह से तुम्हारी सहायता करूंगा। अब देखिए, जैसे कि मैं आपको हमेशा से ही कहती हूँ कि आपको ट्रांसलेशन आना चाहिए, ये जस्ट phrases है, इनको हम अपने सेंटेंस में यूज़ करते हैं तो सेंटेंस वो ही रहेगा जो कि हम टेंस के अकॉर्डिंग बनाते हैं। अगर मैं ये सेंटेंस बोल रही हूँ कि मैं हर तरीके से तुम्हारी सहायता करूंगी, तो ये फ्यूचर इंडेफिनिट का सेंटेंस है, इसमें हम विल शैल का यूज़ करेंगे एंड वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे। तो देखिए, मैं हर तरीके से तुम्हारी सहायता करूंगी, तो ये सेंटेंस हो गया है I will help you by all means. या फिर आप इसको ऐसे भी, जो बाय ऑल मीन्स है ये आप स्टार्टिंग में भी यूज कर सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं by all means I will help you, right. तो ऐसे आप सेंटेंस को बना सकते हैं। एक और सेंटेंस देख लेते हैं, जैसे कि आ, मैं इसे करने की हर तरीके से कोशिश करूंगा, I will try to do it by all means, मैं इसे हर तरीके से करने की कोशिश करूंगा। या फिर अगर पास्ट की बात करूं तो हम ऐसे बोल सकते हैं कि मैंने यह काम करने की हर तरीके से कोशिश की। अब हर तरीके से कोशिश की मीन्स ये पास्ट का है, तो एक फ्यूचर का बना लिया है, एक पास्ट का बना लेते हैं, तो ये हो जाएगा, ये हो गया आई ट्राइड, मैंने कोशिश की, टू डू इट, यह करने की, बाय ऑल मीन्स, हर तरीके से, हर तरह से मैंने यह करने की कोशिश की। होप ये समझ में आ गया आपको। नेक्स्ट देखिए, रातों रात। रातों रात जैसे कि रातों रात सफलता नहीं मिलती, वह रातों रात धनी बन गया, रातों रात ये कब में हो गया पता ही नहीं चला, राइट, ऐसे सेंटेंसेस। तो रातों रात को हम इंग्लिश में कहते हैं ओवरनाइट।
जैसे रातों रात सफलता नहीं मिलती, किसी को भी रातों रात सफलता नहीं मिलती, तो ये हो जाएगा no one get success overnight. No one gets success overnight, हर किसी को रातों रात सफलता नहीं मिलती। वह रातों रात अमीर हो गया, पास्ट का है तो he became rich overnight. He became rich overnight, past tense का सेंटेंस है इसलिए हमने बिकम की सेकेंड फॉर्म लगाई है, he became rich overnight. Next है खामखा। खामखा को हम इंग्लिश में कहते हैं अननेसेसरीली, राइट। तो इसे कहा जाता है अननेसेसरीली। जैसे तुम खामखा परेशान हो रहे हो, मैं तो खामखा ही आज वहाँ पे गया था, कुछ काम तो हुआ नहीं है, ऐसे सेंटेंसेस। तो इसी को ही बना लेते हैं कि तुम खामखा परेशान हो रहे हो, तो ये इंग्लिश में हो जाएगा you are getting worried unnecessarily, right. तो ये सेंटेंस हो गया। देखिए प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का सेंटेंस है, तुम खामखा परेशान हो रहे हो, तो रहे हो मीन्स कॉन्टिन्यूस का सेंटेंस है प्रेजेंट का, तो आपको पता ही होगा कि हेल्पिंग वर्ब is R M लग जाती है, वर्ब में I N G लग जाती है। तो ये सेंटेंस हो गया you are getting worried unnecessarily. और या फिर आप ऐसे भी कह सकते हो अननेसेसरीली को आप स्टार्टिंग में यूज कर सकते हो, unnecessarily you are getting worried, मैं खामखा ही वहां गया, तो I went there unnecessarily. Sentence हो गया I went there, मैं वहां गया, क्योंकि पास्ट का है ये सेंटेंस तो मेन वर्ब की सेकंड फॉर्म हमने लगाई है, I went there unnecessarily, right. Hope समझ में आ गया होगा ये आपको। नेक्स्ट है कुल मिलाकर। तो कुल मिलाकर को हम इंग्लिश में कहते हैं ऑन द होल। जैसे आ, कुल मिलाकर वह एक अच्छा इंसान नहीं है, राइट। कुल मिलाकर वह मेरी बात समझ गया, ठीक है, ऐसे सेंटेंसेस। तो इसी को बना लेते कुल मिलाकर वह एक अच्छा इंसान नहीं है या फिर वह एक अच्छा लड़का नहीं है, ये एक अच्छा आदमी नहीं है। तो ऑन द होल हम स्टार्टिंग में भी यूज कर सकते हैं, as I told you before, right, in this case and in this case also. तो कुल मिलाकर, तो स्टार्टिंग में यूज कर लीजिए ऑन द होल, राइट। तो ये सेंटेंस हो गया on the whole he is not a good person, कुल मिलाकर वह एक अच्छा इंसान नहीं है। ऐसे भी लिख सकते हैं he is not a good person on the whole. Choice is yours, आप इसको सेंटेंस के स्टार्टिंग में यूज करना चाहे तो स्टार्टिंग में कर लीजिए, लास्ट में यूज करना चाहे तो लास्ट में कर लीजिए। एक और सेंटेंस बना लेते हैं, कुल मिलाकर वह मेरी बात से सहमत था, राइट। तो कुल मिलाकर वह मेरी बात से सहमत था, पास्ट की बात है, तो on the whole he was agreed what I said, या he was agreed to me ऐसे भी लगा सकते हैं, या what I said भी लगा सकते हैं।
On the whole he was agreed with me. तो देखिए जब हम इनको ऐसे रिटर्न में यूज़ करते हैं तो इनके बाद हमें कोमा लगाना होता है, लेकिन कोमा अगर हम इनको स्टार्टिंग में यूज़ कर रहे हैं तो कोमा हमें तब लगाना है, अगर हम इनको लास्ट में यूज़ कर रहे हैं तो तब हम कोई कोमा नहीं लगाते, राइट। तो on the whole he was agreed with me, तो कुल मिलाकर वह मुझसे सहमत था। नेक्स्ट है ज़रूरत से ज़्यादा। देखिए ज़रूरत से ज़्यादा को हम इंग्लिश में कहते हैं more than enough, more than enough. जैसे तुम ज़रूरत से ज़्यादा बोल रहे हो, आज उसने ज़रूरत से ज़्यादा खा लिया, आज मैंने ज़रूरत से ज़्यादा काम कर लिया है, ऐसे सेंटेंसेस। तो पैटर्न वही रहेगा, टेंस आपको आने चाहिए, जिस सेंटेंस जिस टेंस का सेंटेंस आप बोल रहे हो आपको उसी में ही फॉर्म करना है। तो यही वाला बना लेते हैं कि तुम ज़रूरत से ज़्यादा बोल रहे हो, you are talking more than enough. एक और सेंटेंस देख लेते हैं, जैसे कि उसने आज ज़रूरत से ज़्यादा खा लिया, तो खा लिया पास्ट पास्ट का सेंटेंस है, तो he ate more than enough. तो ये सेंटेंस हो गया he ate more than enough, उसने ज़रूरत से ज़्यादा खा लिया। ज़रूरत से ज़्यादा काम मत करो, don't work more than enough. ज़रूरत से ज़्यादा किसी की हेल्प मत करो, don't help anyone more than enough. Next है कभी ना कभी। कभी ना कभी को हम इंग्लिश में कहते हैं सूनर और लेटर। यह है सूनर और लेटर, कभी ना कभी। जैसे कभी ना कभी तो तुम मुझे समझोगे, कभी ना कभी तो तुम्हें सच्चाई का पता चलेगा, कभी ना कभी तो तुम मेरे पास आओगे। तो ऐसे सेंटेंसेस, तो इसको हम बना लेते हैं कभी ना कभी तो तुम्हें सच्चाई का पता चलेगा। मैंने एक वीडियो में भी आपको बताया था कि पता चलना को हम कहते हैं कम टू नो, राइट। तो ये हो जाएगा पता चलेगा, फ्यूचर का सेंटेंस है, you will come to know sooner or later, कभी ना कभी तो तुम्हें पता चलेगा। तो ये सेंटेंस हो गया you will come to know the truth, तुम्हें सच्चाई का पता चलेगा, सूनर और लेटर, कभी ना कभी तो, कभी ना कभी तो तुम्हें सच्चाई का पता चलेगा। कभी ना कभी तो वह यहाँ आएगा, sooner or later he will come here, right. मैंने अभी आपको ऊपर भी बताया था कि अगर आप इनको सेंटेंस के स्टार्टिंग में यूज़ करते हो तो आपको कोमा लगाना पड़ेगा, लेकिन ये रिटर्न में होता है, स्पीकिंग में तो आप कैसे भी बोल सकते हो, बट अगर आप इनको रिटर्न में यूज़ करते हो तो जब आप इन फ्रेज को यूज़ करोगे तो ये आपको स्टार्टिंग में लगाना है एंड कोमा लगाना है एंड आफ्टर दैट आपको सेंटेंस बनाना है। लेकिन अगर आप इसको लास्ट में यूज़ करते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा सूनर और लेटर और यहाँ पे मैंने कोई कोमा नहीं पुट किया है, तो हम जब इसको लास्ट में लगाते हैं तो कोई कोमा नहीं लगाते। नेक्स्ट है रुक रुक कर। रुक रुक कर को हम इंग्लिश में कहते हैं इंटरमिटेंटली।
राइट ये है इंटरमिटेंटली तो जैसे कि रुक रुक के मत बोलो, आज बारिश रुक रुक कर हो रही है, वह रुक रुक कर काम करती है राइट तो ऐसे सेंटेंसेस फॉर्म कर सकते हैं तो यही सेंटेंस बना लेते हैं कि रुक रुक कर मत बोलो। तो ये हो जाएगा डोंट स्पीक इंटरमिटेंटली या फिर इन हाँ इसको तो हम सेंटेंस के लास्ट में ही यूज़ करेंगे क्योंकि लास्ट में ही थोड़ा बेटर लग रहा है ये। डोंट तो ये सेंटेंस हो गया डोंट स्पीक इंटरमिटेंटली रुक रुक कर मत बोलो। एक और बना लेते हैं कि बारिश रुक रुक कर हो रही है या रुक रुक कर बारिश हो रही है। प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंटेंस है तो ये हो जाएगा इट्स रेनिंग इंटरमिटेंटली राइट तो ये हो गया इट्स रेनिंग इंटरमिटेंटली रुक रुक कर बारिश हो रही है। होप ये सारे समझ में आ गए, एक बार रिवाइज करा देती हूँ। हर तरह से को हम कहते हैं बाई ऑल मीन्स रातों रात ओवरनाइट खामखा अननेसेसरीली कुल मिलाकर ऑन द होल ज़रूरत से ज़्यादा मोर देन इनफ कभी ना कभी सूनर और लेटर रुक रुक कर इंटरमिटेंटली आई थिंक ये सारे के सारे आपको समझ में आ गए होंगे। एंड uh, बस आप इनको अपनी कन्वर्सेशन में यूज़ करके अपनी कन्वर्सेशन को इम्प्रेसिव बना सकते हो। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में एक कुछ और न्यू phrases इंपॉर्टेंट phrases लेकर मैं आऊँगी। तब तक till then bye take care stay healthy and keep learning.